नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। dictation पाँच सेकंड में शुरू करेंगे, रेडी हो जाइए। महोदय, आज असम में जो आंदोलन हो रहा है, गुजरात में, अलीगढ़ में आंदोलन हो रहा है, गरीब आदिवासियों, हरिजनों को सबसे ज्यादा प्रभावित कर रहा है। आप दावा करते हैं कि हमने ठीक किया है। आपको बोलने से पहले सोचना चाहिए। वहां बैठने से कुछ बोल दिया जाएगा तो इससे कुछ प्रभाव हो जाएगा, ऐसा मत समझिए। मालूम पड़ता है कि वहां जाने से, कुर्सी पर बैठने से कुछ दोष आ जाता है। हम भी वहां रहे हैं, लेकिन हमको भी कभी-कभी हो जाया करता था कुर्सी का दोष। यह आपका दोष नहीं है, लेकिन हम आपके सामने स्वीकार करते हैं। हम इतने निडर नहीं होते थे, हर वक्त सजग रहते थे कि कुर्सी का क्या काम है, लोगों की क्या आशा है, कम से कम डर कर रहते थे। ये तो डरने का नाम भी नहीं लेते। आप कहिए कि हिंदुस्तान में दूध की नदियां बहा दी तो हम लोग क्या कहेंगे? बहुमत से आप हमको डरा देंगे। अगर इस पर मतदान हो जाए कि कांग्रेस पार्टी ने एक वर्ष के अंदर कम से कम देश में दूध की नदियां बहा दी तो वोट इसमें लिया जाएगा, तो हम लोग हार जाएंगे और आप जीत जाएंगे, तो क्या दूध की नदियां बह जाएंगी? अभी राष्ट्रपति ने 14 अगस्त को जो भाषण दिया था उसमें आपने कहा कि देश में जरूरी नहीं कि कोई पार्टी बहुमत होने से अच्छा काम कर सकती है। यह हमारा नहीं, राष्ट्रपति का भाषण है, जिस भाषण पर आज हम यहाँ बहस कर रहे हैं। तो आप इन चीजों को याद रखिए, किस स्थिति में उन्होंने कहा है, कोई बहुमत वाली पार्टी भी आ जाए तो जरूरी नहीं है कि गरीबी मिटा देगी, कोई जरूरी नहीं है कि देश को अच्छी स्थिति में पहुंचा देगी, कोई जरूरी नहीं है कि अमन और शांति कायम कर देगी। हमें दृढ़ संकल्प होना चाहिए, हौसला चाहिए, देश की ताकत आपके पास है, देश के संसाधन आपके पास हैं। क्या माननीय मंत्री जी को जो डर है लोगों में उसका आभास है? आज हिंदुस्तान में इंडोनेशिया के बाद सबसे ज्यादा मुसलमान हैं। आंकड़े मेरे पास नहीं है, लेकिन दुनिया में अगर कहीं ज्यादा हैं तो पाकिस्तान बनने के बाद आज भी हिंदुस्तान में है। उसकी क्या हालत है आप कह सकते हैं, उसके भीतर क्या डर है। आपको यहाँ कुछ कह देंगे जो आपकी पार्टी में हैं, लेकिन उनके दिल में भी क्या है आप जानते हैं। उनको डर बना हुआ है। बहुत सी बातें कही नहीं जाती हैं। कल जो यहाँ हुआ है यह लोकसभा के इतिहास में एक गलत घटना हुई है कि एक हरिजन पर जो कांग्रेस आई पार्टी का था, उसने हरिजनों पर जो जुल्म हो रहे थे उसने कुछ कहना चाहा, उनका गला लोगों ने दबा दिया। लेकिन मैं कहता हूं कि हम आपकी नीयत पर शक नहीं करते, मगर क्या आप ऐसी घटनाओं को रोकेंगे? डिक्टेशन यदि अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, सपोर्ट करिए, ताकि ऐसे वीडियोस इस स्पीड पे और बनाए जा सके। Thank you very much.